Everyone, welcome to education centre. जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा, दो वीडियोज आ चुकी हैं और आज तीसरी वीडियो है आपकी, ठीक है। आज हम देखेंगे विद्युत कार के लिए औजार, इनसे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं आपके एग्जाम में, आज हम लोग वो वाले डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, विद्युत धारा से लगी आग को बुझाने के लिए जल का प्रयोग नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ऑप्शन है आपका, उससे इलेक्ट्रोक्यूशन हो सकता है, उससे तारों में खराबी आ सकती है, उससे विद्युत अपघटन हो सकता है, उपर्युक्त सभी। तो पहले आप ही सोच के बताओ, ठीक है, कि तारों में खराबी आने का कोई रिलेशन हो ही नहीं सकता है, ठीक है, कि लगी आग को बुझाने के लिए अगर आप पानी फेंकते हो तो उसमें तारों में खराबी आएगी, बिल्कुल नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। विद्युत अपघटनी प्रोसेस नहीं हो सकता है, क्योंकि विद्युत अपघटन के लिए जानते हो वहाँ पे एनोड और कैथोड दो चीज़ें चाहिए होती हैं, और यहाँ पे इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस होता है, ठीक है, और ये इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन भरा होता है, एक एनोड होता है और दूसरा कैथोड होता है, तब बैटरी से जुड़ा होता है, शॉर्ट सर्किट होता है, तभी विद्युत अपघटनी क्रिया होती है, ठीक है, इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस होता है। उपर्युक्त सभी का चक्कर ही नहीं बनता, क्योंकि ये दो तो आपके ऑप्शन कट गए हैं, ठीक है। तो इसका सीधा सीधा आंसर आपको क्या ध्यान में रखना है, इलेक्ट्रोक्यूशन, ठीक है, उससे इलेक्ट्रोक्यूशन हो सकता है। इसका डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं क्या है। इसके डिस्क्रिप्शन में लिखा है, विद्युत धारा से लगी आग बुझाने हेतु जल का प्रयोग नहीं किया जा सकता है, क्योंकि उससे इलेक्ट्रोक्यूशन हो सकता है, क्योंकि उसी से धारा फ्लो होने लगती है, जानते ही हो आप, ठीक है, क्योंकि जो पानी होता है ना, जो पानी होता है, वाटर होता है, ये क्या है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर है, इसमें विद्युत धारा बह सकती है, इसमें करंट बह सकती है। तो जब जिस चीज़ में मान लो कहीं आग लगी है और पानी फेंक दिया तो इसमें भी करंट बह सकती है, तो और फैला देगा ना आग को, फिर ये बुझाने की जगह और आग लगा देगा। तो इसीलिए आपका आंसर ये बिल्कुल नहीं हो सकता है। आपको ध्यान में रखना है कि इलेक्ट्रोक्यूशन हो सकता है, ठीक है। इलेक्ट्रोक्यूशन मतलब समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है आपका कि ईंधन आग के सिलसिले में प्रयुक्त होने का अग्निशामक यंत्र का प्रकार क्या है, ठीक है। तो आपको हमने बताया था कि जो ईंधन से आग लगती है, ठीक है, वो क्या हो जाता है, उसको बुझाने के लिए क्या कर सकते हो कि इनमें से जैसे सोडा अम्ल है, ठीक है, सोडा अम्ल है, रेत है, जल है और इनमें से कोई नहीं है, ऐसे चार ऑप्शन हैं। सीआरपीएफ का क्वेश्चन है ये, electrician ट्रेड वालों के लिए, यूपी में पूछा गया है ये क्वेश्चन 2013 में, ठीक है, पहले आता था, अभी नहीं आता है सीआरपीएफ में ऐसे क्वेश्चंस, ठीक। तो ध्यान रखना है कि जो बट क्वेश्चन आपको ध्यान में रखना है कि ईंधन से आग अगर लगती है ना, तो उसके लिए आप सोडा अम्ल यूज करोगे, ठीक है। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पढ़ लेते हैं। ईंधन आग के सिलसिले में प्रयुक्त होने का अग्निशामक यंत्र, अग्निशामक का प्रकार सोडा अम्ल होता है। सोडा अम्ल अग्निशामक यंत्र से, यंत्र ईथेन की आग से, ठीक है, बचाव हेतु लगा होता है। हर औद्योगिक इकाइयों में ये चीज़ लगाई जाती है, ठीक है, सोडा अम्ल वाला सिस्टम, ठीक है, ये भी ध्यान में रखना है ये क्वेश्चन भी आपको। नेक्स्ट है आपका, the use of dash instruments is merely confined within labs and standardised Standardising instruments dash उपकरण का उपयोग केवल प्रयोगशाला और मानवी मानकीकरण के साधन के भीतर ही सीमित है, ठीक है। इसमें ऑप्शन है आपका पूर्ण, एब्सोल्यूट, इंडिकेटिंग, ठीक है, रिकॉर्डिंग और इंटीग्रेटिंग, मीन्स एकीकृत, लेखाबद्ध, पूर्ण और संकेतक, ऐसे चार हैं। तो ध्यान रखना है जो पूर्ण उपकरण होते हैं, यहाँ पे क्या भर सकते हो आप, पूर्ण। पूर्ण उपकरण का उपयोग केवल कार्यशालाओं, ठीक है, या फिर मानकी, जहाँ पे मतलब लैब की बात कर रहे हैं, ये मानकीकरण, ठीक है, के साधन के भीतर ही होता है। तो इसमें आपका आंसर क्या हो जाएगा, पूर्ण, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है U P R B N L T G two में। <coughs> सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a controller is basically a, नियंत्रक मूलभूत रूप से क्या होता है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन 2015 में पूछा गया है। सेंसर होता है, कंपैरेटर होता है, एम्पलीफायर होता है या फिर क्लिपर होता है, मीन्स संवेदक होता है, ठीक है, या फिर तुलनित्र होता है जो तुलना कर रहा है, ठीक है, प्रवर्धन होता है जो जैसे एम्पलीफायर क्या होता है, जैसे कोई मैग्नीट्यूड बढ़ा देता है, ठीक है, जैसे दस रुपये दो उसको तो पंद्रह कर दे, मतलब एक तरीके से इम्प्रूव कर दे। जैसे लाउड स्पीकर आपने देखा होगा है ना कि उसमें थोड़ा सा बोलते हैं तेज़ से जाती है आवाज़, तो एक तरीके का एम्पलीफायर ही है। क्लिपर क्लिप कर देता है सर्किट को। तो कंट्रोलर बेसिकली एक कुछ नहीं होता है, ये कंपैरेट, ये होता है कंपैरेटर, ठीक है, तुलनि तुलनित्र, ठीक है, क्या बोलना है आपको, तुलनित्र, जो तुलना करता है, ठीक है। तो कंट्रोलर क्या करता है, यहाँ पे जैसे कोई सर्किट है, यहाँ पे कंट्रोलर आपने लगा दिया, तो ये आपका इनपुट सिग्नल हो गया जो आप इसको दे रहे हो, और यहाँ से फीडबैक सिग्नल आता है, ठीक है, ये फीडबैक के साथ में इनपुट को यहाँ पे तुलना करता है, तुलना करके फिर यहाँ से आउटपुट देता है, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। Best protection is provided by H R C fuse, ठीक है, इन केस ऑफ जो एच आर सी फ्यूज होता है, एच आर सी का फुल फॉर्म क्या होता है, हाई रप्चरिंग सर्किट, ठीक है, क्या बोलते हैं, हाई रप्चरिंग सर्किट, ठीक है, जो फ्यूज होता है के द्वारा सर्वश्रेष्ठ संरक्षण प्रदान किया जाता है। तो ऑप्शन है खुले परिपथ के लिए, लघु शॉर्ट सर्किट के लिए, ओवरलोड अतिभारण के लिए, या फिर अंडर डैम्ड, अंडर डैम्ड के लिए। तो ध्यान रखना है जो एच आर सी फ्यूज होता है ना, ये बिल्कुल शॉर्ट सर्किट के लिए यूज किया जाता है, बस आपको इतना ध्यान रखना है। एच आर सी मतलब शॉर्ट सर्किट, ठीक है, शॉर्ट सर्किट के लिए। अब देखो इसका डिस्क्रिप्शन पढ़ लेते हैं। एच आर सी फ्यूज के द्वारा सर्वश्रेष्ठ संरक्षण लघु परिपथों में प्रदान किया जाता है। एच आर सी फ्यूज कारतूसी फ्यूज का ही एक विकसित रूप होता है और इसका विदारक क्षमता जो होती है वो कितनी होती है, छाछठ के बी, ठीक है, पर, और छाछठ ये वोल्टेज की वैल्यू दे रखी है और ये के बी ए की वैल्यू दे रखी है, मतलब एम बी ए की वैल्यू, तो पाँच सौ एम बी ए, ठीक है, पाँच सौ मेगा वोल्ट एम्पियर तक होती है इसकी वैल्यू, ठीक है, मतलब इतनी वैल्यू तक रहेगा ना तब ये शॉर्ट सर्किट को कंट्रोल कर लेगा। ऐसा फ्यूज होता है, बहुत बढ़िया होता है ये, इसलिए इसे कारतूसी प्रारूपी उच्च विदारक क्षमता वाले फ्यूज कहते हैं। ये फ्यूज विद्युत रोधी पदार्थ कांच अथवा अन्य, ठीक है, अन्य तापरोधी रासायनिक यौगिक पदार्थों का बेलनाकार पोतों के नली से बने होते हैं, ठीक है, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है। तो बात आपको ध्यान में रखनी है, एच आर सी फ्यूज मतलब शॉर्ट सर्किट ध्यान में रखना है और इसकी वैल्यू याद रखना है कि छाछठ के बी और पाँच सौ एम बी ए तक के ये वैल्यू मतलब वैलिड हो जाता है, इससे ज़्यादा होगा तो फिर इसका यूज नहीं करते हैं। Fuse protection is use for current rating up to, जो फ्यूज संरक्षण का प्रयोग होता है, मतलब जो फ्यूज का प्रयोग किया जाता है वो कितनी धारा तक के लिए किया जा सकता है, ठीक है। तो 100 एम्पियर तक की करंट को कट करने के लिए या फिर 100 एम्पियर तक की करंट जहाँ पे फ्लो हो रही है वहाँ पे आप फ्यूज यूज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन 100 एम्पियर से ज़्यादा अगर करंट फ्लो हो रही है तो वहाँ पे फ्यूज आप नहीं यूज कर पाओगे, ठीक है। अब ध्यान से समझना इस चीज़ को। फ्यूज संरक्षण का प्रयोग 100 एम्पियर तक धारा का मूल्यांकन के लिए होता है। यह तकनीकी संसाधन जो उच्च वैद्युत धारा के विरुद्ध, ठीक है, केबलों तथा उपकरणों की रक्षा के लिए विद्युत परिपथ के श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है। मतलब कोई भी चीज़ बचानी है ना आपको, जैसे आपने यहाँ पे एक मोटर लगा रखी है, क्या लगा रखी है, मोटर। अब मोटर में जो करंट आ रही है, हो सकता है ज़्यादा आ जाए तो ये करंट क्या हो, ये मोटर आपकी फूंक जाए, ठीक है। अगर यहाँ पे आपने इसके इसी करंट, इसी जो फेज है, फेज वायर है, इसके सीरीज में ही अगर आपने एक फ्यूज जोड़ दिया है, ठीक है, तो फ्यूज क्या होता है, जैसे इसमें करंट ज़्यादा आएगी ये फ्यूज क्या हो जाएगा, बर्न कर जाएगा, ये फ्यूज जल जाएगा। जैसे फ्यूज जलेगा ये सर्किट क्या हो जाएगी, ओपन सर्किट। तो जब ये ओपन हो जाएगी तो मोटर में करंट अब जा ही नहीं पाएगी। मतलब ये है कि नॉर्मल करंट तो डायरेक्ट ये फ्लो करा पा रहा था, लेकिन जैसे ही करंट ज़्यादा हुई फ्यूज बर्न कर गया, पहले मोटर से पहले फ्यूज जल गया। अब जैसे ही फ्यूज जला तो यहाँ से करंट अब हवा में तो जाएगी नहीं धारा, तो यहाँ तक पहुँची लेकिन आगे नहीं जा पाई, क्लोज्ड पाथ ना होने के कारण आगे बढ़ ही नहीं पाई करंट, तो ये आपकी मोटर क्या हो गई, सेफ हो गई। मतलब एक तरीके से सेफ्टी इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। आगे चित्र में दिखाया गया विद्युत कार्यों में उपयोगी औजार क्या है ये, ठीक है। तो इसका नाम क्या है दोस्तों, ये है आपकी क्रिम्पिंग टूल है। क्या है ये, क्रिम्पिंग टूल है, ठीक है। उर्मिल औजार इसको बोलते हैं हिंदी में और अंग्रेजी में क्रिम्पिंग टूल। इस चित्र को ध्यान से देखना है आपको और ध्यान, ध्यान में रखना है कि ये क्या है, तो आपको बताना है क्या उर्मिल औजार है ये या फिर क्रिम्पिंग टूल है, ठीक। नेक्स्ट आप देख सकते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8, किसके अनुसार हथौड़ा का वर्गीकृत किया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखना कि वेट के कारण केवल नहीं होता है, शेप के कारण भी नहीं होता है, हील एंड लेंथ हैंडल के थ्रू भी नहीं होता है, weight and length of handle के द्वारा नहीं होता है, shape of frame and weight, ठीक है, केवल ढांचे और आकार, ढांचे का आकार और भार से ही हथौड़ा डिफाइन किया जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। ऐसे ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चंस होते हैं जो पूछे जाते हैं। देखो ये U P P C L T G T two electrician 2015 का क्वेश्चन है, ठीक है, तो बिल्कुल ध्यान में रखना है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन भी U P P C L T G T two में आया हुआ है, की वेज, ठीक है, की वेज काटने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है, ठीक है। की वेज मतलब एक तरीके से चाबी नुमा, ठीक है, चाबी, ठीक है, तो उसके लिए आप क्या ध्यान रखोगे, केप छेनी, ठीक है, मीन्स केप चीजल, ठीक है। क्या ध्यान रखना है कि की वेज के लिए मीन्स चाबी नुमा काटने के लिए हम कौन सी छेनी यूज करते हैं, तो कैप चीजल यूज करते हैं, मीन्स कैप छेनी यूज करते हैं। अगला है आपका पाइप के अंदर की ओर चूड़ी काटने के लिए किस औजार का उपयोग किया जाता है। तो पाइप जो होती है ना, जैसे दो पाइप को जोड़ना है तो एक में अंदर चूड़ी काटेंगे, एक में बाहर काटेंगे, ठीक है, सॉकेट लगाएंगे तो जोड़ देंगे, या फिर अंदर चूड़ी काट के दोनों को सॉकेट से जोड़ देंगे। तो जो पाइप के अंदर चूड़ी कटती है वो किसके द्वारा कटती है, तो वो कटती है टेप के द्वारा, ठीक है, टैप, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। थर्मोस्टेट, थर्मो जैसे ही नाम आया समझ लेना टेम्परेचर, ताप की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना thermo, thermostat of an automatic electric iron work according to, means automatic बिजली के प्रेस जो होते हैं का थर्मोस्टेट निम्नलिखित के अनुसार कार्य करता है। ऑप्शन है आपका टेम्परेचर, मैंने बोला क्या, थर्मो जैसे ही नाम आए सीधा आप तापमान पे जाना और आंसर टिक कर देना, कहानी खत्म, आगे ऑप्शन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है गेज से, ठीक है, the gauge of super enamel wires is measured by, super enamel तारों का गेज डैश द्वारा मापा जाता है, मीन्स सुपर इनेमल तारों का गेज किसके द्वारा नापा जाता है, ठीक है, तो नापा जाता है किसका, तार गेज के द्वारा। ये भी U P R V N L का क्वेश्चन है, ठीक है। सुपर इनेमल तारों का जो गेज होता है वो तार गेज से नापा जाता है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब जरा इसका डिस्क्रिप्शन पढ़ लेते हैं क्या है। सुपर इनेमल तारों का गेज तार गेज द्वारा मापा जाता है। पतले तारों का गेज स्क्रू स्क्रू गेज से नापा जाता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है, अलग सा क्वेश्चन है। लकड़ी की वस्तुओं में छेद करने के लिए, छिद्र करने के लिए हस्त ड्रिल का उपयोग किया जाता है, जो हाथ से घुमाते नहीं है, घुमाते हैं नीचे का, मतलब लकड़ी में छेद होता है वो। इस्पात रूल का प्रयोग मार्किंग कार्य की लंबाई मापने के हेतु किया जाता है। इसमें तीन चार क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, ये बिल्कुल आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका insulation of wire is generally removed by, ठीक है, तारों के रोधन मीन्स इंसुलेशन। इंसुलेशन समझते हो ना, जैसे तार के ऊपर जो प्लास्टिक की कोटिंग की जाती है, कवरिंग, जैसे केबल होती है ना, उसके ऊपर जो प्लास्टिक की चीज़ें लगी होती है वो क्या है, इंसुलेशन है। जिस इंसुलेशन क्या करता है कि जो अंदर करंट फ्लो कर रही है वो आपको शॉक ना लगे, इसके लिए केबल बनाई जाती है। ऊपर से इंसुलेशन, अंदर क्या होता है, कंडक्टर मीन्स वायर होते हैं। तो तारों के रोधन इंसुलेशन को सामान्यतः डैश द्वारा हटाया जाता है, means insulation of wire is generally removed by, ठीक है, किसके द्वारा, तार स्ट्रिपर के द्वारा हटाया जाता है, वायर स्ट्रिपर, ठीक है। अब इसका डिस्क्रिप्शन पढ़ते हैं। तारों के रोधन या इंसुलेशन को सामान्यतः तार स्ट्रिपर द्वारा हटाया जाता है। पाइप रिज का प्रयोग कंड्यूट तथा जीआई पाइप, ठीक है, जीआई पाइप, सॉकेट आदि कसने तथा खोलने के लिए किया जाता है। सपाट फाइल का उपयोग, ठीक है, सर्किट, सर्किट कट करने के लिए किया जाता है, ठीक है, सर्किट कट करने के लिए सपाट फाइल का उपयोग किया जाता है। अदरवाइज आपको ध्यान में क्या रखना है, ये क्वेश्चन था आपका, इंसुलेशन को सामान्यतः, ठीक है, वायर स्ट्रिपर के द्वारा हटाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है आपका। If the teeth of tenon are worn out in order to make the teeth sharp, अगर टेनन सो, टेनन सो के दांत घिस गए हों तो उन्हें तेज करने के लिए डैश, ठीक है, क्या करते हैं? अगर टेनन सो के दांत घिस गए हैं तो उन्हें तेज करने के लिए it must be rubbed with triangular file, ठीक है, इट मस्ट बी टेम्पर्ड, उसे टेम्पर नहीं किया जाता है, ध्यान रखना, दांतों को गर्म किया नहीं जाता है, ठीक है, उन्हें ज़मीन पर घिसना तो बिल्कुल नहीं चाहिए, उसे त्रिभुजाकार, त्रिभुजाकार फाइल से घिसना चाहिए, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। लोहे की चादर को सीधा करने के लिए, कहाँ गया, लोहे की चादर को सीधा करने के लिए डैश का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो लोहे की चादर को सीधा करने के लिए आपके पास ऑप्शन है, ठीक है, मैलेट, आरी, सपाट फाइल या फिर ड्रिलिंग मशीन, ठीक है। तो इसके लिए क्या करते हैं हम, मैलेट का उपयोग करते हैं, ठीक है। लोहे की चादर को सीधा करने के लिए हम मैलेट का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डैश के लेपन के लिए बीटा बैक स्केटर तकनीक का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो जो मोटाई का मापन होता है ना, मोटाई के मापन के लेपन के लिए बीटा बैक स्केटर तकनीक का उपयोग किया जाता है। थिकनेस मेजरमेंट के लिए बीटा बैक स्केटर का आप यूज करते हो, ठीक है, ये ध्यान, ध्यान में रखना है। बेंच वाइज, ठीक है, बेंच वाइज का आकार व्यक्त किया जाता है, ठीक है, किसमें किया जाता है, जबड़ों की चौड़ाई से, ठीक है, ध्यान रखना, बेंच वाइज का आकार जबड़ों की चौड़ाई से व्यक्त किया जाता है। ये आरआरबी एएलपी का क्वेश्चन है, ठीक है, लोको पायलट में क्वेश्चन पूछा गया है, इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। बेंच वाइज का आकार जबड़े की चौड़ाई से व्यक्त किया जाता है, ये जॉब को मजबूती से जकड़ने वाला औजार है, ठीक है। और विद्युत कार के लिए 10 सेंटीमीटर जबड़े वाली बेंच वाइज का प्रयोग भी किया जाता है, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है। अगला क्वेश्चन है आपका, डिवाइस का आकार व्यक्त किया जाता है तो चूल एवं बिंदु के बीच की दूरी से, दोनों टांगों की कुल लंबाई से, दोनों बिंदुओं के बीच की अधिकतम दूरी से, या उपरोक्त से किसी भी माप से, ठीक है। तो जो डिवाइस का आकार होता है वो चूल और बिंदु, ठीक है, चूल और बिंदु के बीच की दूरी से ही व्यक्त किया जाता है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अगला क्वेश्चन है आपका, ठीक है, दो, दो बार ऑप्शन हो गया है, समानांतर ब्लॉक्स का उपयोग किया जाता है, <coughs> सॉरी, समानांतर ब्लॉक्स का उपयोग किया जाता है चिपिंग के समय जाप को सहारा लेने के लिए, हैक्सो को काटते समय जाप को सहारा देने के लिए, ठीक है, ड्रिलिंग के समय जाप को सहारा देने के लिए, या फिर उपरोक्त तीनों संक्रियाओं में जाप को सहारा, जाप, जॉब को सहारा देने के लिए, ठीक है। तो इसका जो, इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त में से कोई भी के लिए, ठीक है। समानांतर जो ब्लॉक लगाया जाता है, ठीक है, वो किसी भी काम के लिए लिया जा सकता है इन तीनों में से, ठीक है।
इसमें ऑप्शन जो डिस्क्रिप्शन है उसको पढ़ते हैं। ड्रिलिंग, कटिंग आदि संक्रियाओं में शीतक का प्रयोग कटिंग टूल तथा जॉब दोनों को ठंडा करने के लिए प्रयोग किया जाता है। ड्रिल मशीन वैद्युतिक वायरिंग, लकड़ी या धात्विक वस्तुओं में तीव्र गति से छेद करने के लिए हाथ में पकड़कर चलाई जा सकती है, सकने वाली छोटी इलेक्ट्रिक ड्रिल का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी छिद्र में चूड़ियाँ काटने के लिए टैप को दक्षिणावर्त दिशा में घुमाने के बाद आधा चक्कर वामावर्त दिशा में भी घुमाया जाता है, तो क्यों किया जाता है ऐसा? ठीक है, कि धातु के चिप्स न टूट जाएं, इसके लिए ये, ये काम किया जाता है। ये पिछले भी क्लास में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। ठीक है, तो पढ़ लेना आप इसको। अगला क्वेश्चन है, हथौड़े का वर्गीकरण निम्न आधार पर किया जाता है। तो अभी अभी थोड़ी देर पहले बताया है कि पिन के आकार और तौल के आधार पर किया जाता है। ठीक है, पिन के आकार और तौल के वजन के आधार पर, है ना। हेक्सा ब्लेड की लंबाई नापी जाती है तो दोनों पिन्स होल के जो बीच की दूरी होती है ना, जो पिन और होल के बीच की दूरी होती है, जैसे ये समझ लो ये होल है और ये इसका पिन है, तो इनके बीच की दूरी से ही हेक्सा ब्लेड की लंबाई नापी जाती है। ठीक है, तो ये आप पढ़ लेना। यहाँ पे देखो इसमें लिखा है हेक्सा ब्लेड की लंबाई दोनों पिन होल्स केंद्रों के बीच की दूरी से नापी जाती है, की दूरी नापी जाती है। ये लोहा आदि धात्विक वस्तुओं को काटने वाली आरी है। इसमें मुख्यतः एक एडजस्टेबल फ्रेम, हैंडल, उच्च इस्पात ब्लेड तथा एडजस्टेबल ब्लेड होल्डर होता है, जिसकी लंबाई 30 सेंटीमीटर होती है। अगला क्वेश्चन है, हेक्सा ब्लेड की लंबाई नापी जाती है, रिपीट हुआ है शायद ये क्वेश्चन आपका, हाँ रिपीट हुआ है, तो ये हो गया आपका। 24 नंबर क्वेश्चन है, फाइल की लंबाई नापी जाती है। ठीक है, तो फाइल की लंबाई पॉइंट से हील तक के लिए नापी जाती है। तो ये क्वेश्चन है दोस्तों जो आपको लर्न करने ही पड़ेंगे, ठीक, ठीक है, इनको आपको याद करना पड़ेगा एक तरीके से, अगर आपको एग्जाम निकालना है तो आपको याद करना ही पड़ेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, हाँ यहाँ पे पढ़ लो, फाइल की लंबाई पॉइंट से हील तक के जो फाइल की लंबाई होती है पॉइंट से हील तक नापी जा सक जाती है तथा फाइल सामान्यतः 10, 15, 20, 25, तीस, 35 तक हो सकती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, चीजल निर्माण में, ठीक है, चीजल निर्माण में प्रयुक्त धातु है। ठीक है, चीजल निर्माण में जो प्रयुक्त धातु धातु होती है वो क्या होती है, हाई कार्बन स्टील होती है। ठीक है, क्या होती है, हाई कार्बन स्टील। कार्बन जितना डालोगे स्टील में उतनी ही ज़्यादा टफ होती जाएगी, वो हार्ड होती जाएगी, तो चीजल उसी से बनाई जाएगी, है ना। अच्छा, चीजल निर्माण में प्रयुक्त धातु हाई कार्बन स्टील है। चीजल की लंबाई सामान्यतः 10 सेंटीमीटर से 30 सेंटीमीटर तक होती है। विद्युत कार के लिए दो प्रकार की चीजल्स की आवश्यकता होती है, फार्मल चीजल और कोल्ड फ्लैट चीजल। इसका प्रयोग विभिन्न प्रकार की लकड़ी व माइका सीट तथा फिटिंग को आवश्यकता अनुसार आकार देने के लिए किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं।
उपयोग के बाद रेती व हेक्सा को क्या करना चाहिए दोस्तों, ब्रश से साफ करके रखना चाहिए। बहुत ही सिंपल सा है, ठीक है। घरों में भी आप देखते होंगे जो रेती होती है या फिर हेक्सा होता है, उसको क्या करते हैं, उपयोग कर लिया तो उसको डायरेक्ट नहीं रखते हैं, ठीक है, उसको साफ़ करके रखना चाहिए, क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब आप यूज करो तो उसके जो होल हैं उसमें पार्टिकल्स ना अटके रहें, नहीं तो नमी या फिर वो पार्टिकल्स अगर नमी या फिर वो सल्द पाएंगे ना तो उसमें जंग लग जाएगा, ठीक है, इससे आपकी रेती या फिर वो हेक्स ख़राब हो सकता है। अगला सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, बरसात के दिनों में औजारों को जंग से बचाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो उन पर मोबी ऑयल या फिर ग्रीस लगा सकते हैं। ये भी छोटा सा क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आप ध्यान में रखना ऐसे ही, ठीक है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, तो ज़्यादातर आप कुछ तो आप डायरेक्ट कर लोगे और कुछ आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, पॉइंट मतलब डायरेक्ट क्वेश्चंस को। हेक्सा ब्लेड तथा कारपेंटर सा ब्लेड के दांतों को सेटिंग करने का मुख्य कारण क्या है, तो उसके दांतों को जो सेटिंग किया जाता है वो कटिंग के समय घर्षण को कम हो, ठीक है, मतलब रगड़े कम, आराम से ईजिली कट जाए, इसके लिए हर बार हेक्सा ब्लेड या फिर कारपेंटर सा ब्लेड जो होती हैं उनको सेट करना पड़ता है बार बार, ठीक है, पहले सेट करते हैं उसके बाद काटते हैं, ठीक है। इस किस लिए करते हैं, क्योंकि घर्षण कम हो। यहाँ पे देखो, हेक्सा ब्लेड तथा कारपेंटर सा ब्लेड के दांतों की सेटिंग का मुख्य कारण कटिंग के समय घर्षण को कम करना होता है। विद्युत कार के लिए 30 से 40 सेंटीमीटर लंबाई वाला टैनल का उपयुक्त टैनल सा उपयुक्त होता है। इसका उपयोग लकड़ी, सनमाइका तथा प्लास्टिक की वस्तुओं को काटने की आवश्यक आकृति प्रदान करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, माइक्रोमीटर का प्रयोग करने से पूर्व, ठीक है, क्या करना चाहिए उसको, ठीक है, ये तीन काम करने चाहिए। कौन कौन से, हाथों को भली भांति साफ कर लेने चाहिए, क्योंकि माइक्रोमीटर में थोड़ी सी त्रुटि मतलब बहुत बड़ी त्रुटि हो जाएगी। माइक्रोमीटर की शून्य त्रुटि को समायोजित कर लेना चाहिए, माइक्रोमीटर को कपड़े से साफ कर लेना चाहिए, तीनों काम कर लेने चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, स्पार्क प्लग आदि का एयर गैप नापने का प्रयोग किया जाने वाला कौन सा यंत्र है, तो फीलर गेज है। क्या नाम है उसका, feeler feeler gauge. Spark plug या फिर ऐसी आदि जो चीज़ें हैं छोटी छोटी, ठीक है, उनमें एयर गैप नापने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है, फीलर गेज का प्रयोग किया जाता है। स्पार्क प्लग आदि का एयर गैप नापने के लिए फीलर गेज का प्रयोग किया जाने वाला, किया जाने वाला यंत्र है। फीलर गेज द्वारा एक एयर गैप का गैप विथड मापा जाता है, विथड मतलब चौड़ाई। फीलर गेज अभियांत्रिक में सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है। दो पार्ट के बीच क्लियरेंस मापता है, मतलब दो बिंदुओं के बीच की दूरी मापता है एक तरीके से ये, ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अगला क्वेश्चन, छोटे तार और केबल को जब वे टर्मिनल से बहुत समीप होते हैं काटने के लिए जिस टूल का प्रयोग करते हैं वो क्या कहलाता है, तो वो तिरछा काट प्लायर कहलाता है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। Electrician चाकू से नहीं काटेंगे, संयुक्त प्लायर से नहीं काटेंगे, कैंची से भी नहीं काटेंगे, तिरछा काट प्लायर से काटेंगे, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि छोटे तार और केबल के जो टर्मिनल होते हैं बहुत समीप होते हैं और काटने के लिए तिरछा काट प्लायर का ही इस्तेमाल करना चाहिए, नहीं तो दूसरा वायर भी कट जाएगा उसी के साथ में। ये पंद्रह सेंटीमीटर लंबा इंसुलेटेड दस्ते वाला लंबी व चपटी चोंच वाला होता है। तो आप अगर नहीं देखे होगे तो गूगल पे डाल सकते हो, ठीक है, आराम से दिख जाएगा तिरछा काट प्लेयर। ठीक है, सॉकेट में सुंडाकार सैंक बर्मा के अपनयन या मीन्स निकालने के लिए आप कौन सा औजार प्रयोग करेंगे? ठीक है, तो ड्रिफ्ट आप यूज करेंगे। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। टीएचडीसी में क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका गुनिया। गुनिया जानते हो ना, जो लट्टू की तरह होता है। गुनिया के कई प्रकार हैं, गुनिया से कौन सा काम नहीं किया जा सकता है? ठीक है, तो ध्यान रखना है गुनिया पृष्ठ की सता सटा सपाटता जो होती है उसकी जांच नहीं कर सकता है। बाकी ये न कार्य कार्यखंड के सिरे के नब्बे डिग्री पर रेखाएं अंकित करता है। ये रेतित पृष्ठ की वर्गता की जांच कर लेता है, कार्यखंड के पृष्ठों की समानता समानांतरता की जांच कर लेता है, लेकिन पृष्ठ की सपाटता की जांच नहीं कर सकता है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों सी हो जाएगा, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका कि एक धातु पर दूसरी धातु के निक्षेपण की प्रक्रिया को किस रूप में जाना जाता है? तो एक धातु के ऊपर जब दूसरी धातु लगाई जाती है उसको बोलते हैं विद्युत लेपन। ठीक है, विद्युत लेपन। जैसे जो स्टील होता है, जो आपके घरों में थाली आती है उसके ऊपर क्या किया जाता है, सिल्वर की कोटिंग की जाती है, चांदी की, है ना, तभी चांदी नुमा दिखती है वो। अगला क्वेश्चन, जैसे लवणों के घोलों में डीसी प्रवाहित करने पर धातुओं के उनके लवणों में पृथक किया जाता है, इसको मैंने पढ़ा रखा है, जाके आप यूपी आरवीयूएनएल के जो क्रैश कोर्स है उसमें आपको वीडियो मिल जाएगी। लगातार आप अगर उसको पढ़ते हो तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगी वो। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, किसी लैंप होल्डर को ज़मीन के स्तर से कम से कम डैश ऊंचाई पर लगाया जाना चाहिए। ठीक है, जो लैंप होल्डर होता है वो ज़मीन से कितने ऊपर लगाया जा सकता है, तो कम से कम कितना होना चाहिए, दो मीटर ऊंचा लगाना चाहिए, ये भी बात ध्यान में रखनी है। ठीक है, नहीं सीलिंग की वगैरह से वहाँ प्रॉब्लम आ सकती है। ठीक है, और नीचे आपको लग सकता है हाथ में कभी गलती से, तो कुछ भी हो बस सीधा सा आपको ध्यान में रखना है कि कम से कम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए, दो मीटर होनी चाहिए नीचे से। लैंप होल्डर, अभी ये सब कुछ डेटा है यहाँ पे जो नीचे दिए गए हैं, बिल्कुल आपको ध्यान में रखने, एक भी भूलने नहीं है। लैंप होल्डर की ज़मीन स्तर से ऊंचाई कम से कम दो मीटर होनी चाहिए, स्विच बोर्ड की कम से कम डेढ़ मीटर होनी चाहिए। ठीक है, और डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड की ज़मीन से कम से कम दो मीटर ऊंचाई होनी चाहिए। दीवार की मोटाई कम से कम पॉइंट थ्री मीटर होनी चाहिए, मतलब तीस सेंटीमीटर कम से कम दीवार मोटी होनी चाहिए। लाइट और फैन की दूरी कम से कम पॉइंट फाइव मीटर होनी चाहिए, लाइट के जस्ट बगल में फ़ैन कभी नहीं लगाया जाता है। ठीक है, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए नॉर्मली घरों के लिए भी अपने। अगला है जो गीजर है, गीजर में भीतरी कंटेनर व बाहरी केसिंग के बीच ग्लास वूल क्यों लगाया जाता है? ठीक है, जो गीजर होता है उसके भीतरी कंटेनर और बाहरी केसिंग के बीच में ग्लास वूल क्यों लगाया जाता है कांच का? ठीक है, तो उष्मा हानि ना हो ज़्यादा, हीटिंग प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए वहाँ पे ग्लास वूल लगाया जाता है। ठीक है, इतनी बात आपको ध्यान में समझ, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्टी सेवन नंबर, निम्नलिखित कारणों में से किसी एक कारण, किसी एक के कारण जोड़ों जोड़ों के ढीलेपन से बचने के लिए ब्रिटेनिया जोड़, ठीक है, ब्रिटेनिया जोड़ को सोल्ड करना अनिवार्य है, उस कारण को पहचानें, ठीक है। एनएमआरसी में क्वेश्चन पूछा गया है। तो वातावरण में परिवर्तन और कंपन के कारण जो होता है उसमें ढीलापन आ जाता है ना, तो इसके कारण ही ब्रिटेनिया जोड़ को जोड़ा जाता है, ब्रिटानिया जोड़ बनाया जाता है और फिर उसके बाद उसको सोल्डिंग भी कर दिया जाता है। ये क्वेश्चन आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है आपका thirty eight number, two pin socket और पिन का तब उपयोग किया जा सकता है जब एसेसरीज क्या होनी चाहिए, दोहरी इंसुलेटेड हो। टू पिन, टू पिन मतलब दो, और दो मतलब यहाँ पे ऐसे सीधे ऑप्शन आप ध्यान रखना, दोहरी इंसुलेटेड, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अब क्या आ जाता है आपका, वन लाइनर क्वेश्चन आ जाता है, जो एक लाइन में सीधा पढ़ के, मतलब एक तरीके से जितना भी आपने पढ़ लिया उनसे ही रिलेटेड है। तो ये क्वेश्चन सीधा आप पढ़ो, ये वन लाइनर का आंसर आप ध्यान में रखो। एक बार मैं आपको बता देता हूँ, बाद में आप क्या करना, वीडियो को स्पीड बढ़ा लेना, 1.5 पे करके इसको बार बार एक दो बार देख लेना, सारे क्वेश्चंस आपके लर्न हो जाएंगे, ठीक है। डेटाबेस क्वेश्चन है, आपको इनको याद करना ही पड़ेगा। इसमें कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है दोस्तों कि मैं समझा सकूं, दिखा सकूं। जो समझाना है U P R V N L की जो क्रैश कोर्स है या U P P C L का क्रैश कोर्स हमने लगा रखा है, ठीक है, अलग प्लेलिस्ट में है, वहाँ पर जाके आप सारे प्लेलिस्ट में सारे वीडियोज एक तरफ से देखो, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही समझ में आएगा, ठीक है। और अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आती है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो देख लेते हैं वन लाइनर क्वेश्चंस कुछ हैं फटाफट फटाफट, ठीक है। फिर उसके बाद ये चैप्टर हम फिनिश करते हैं। देखते हैं पहला क्वेश्चन, विद्युत कार के लिए उसके हाथ पांव किन्हें कहा जाता है? तो औजारों को ही विद्युत कार के लिए हाथ पांव कहा जाता है। जैसे कहते हैं ना तुम्हारा हाथ पांव क्या है, तो विद्युत कार के लिए विद्युत कार का हाथ पांव क्या है, औजार ही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रशिक्षार्थी जिनको प्रशिक्षण कराना है या कारीगर को औजार संबंधित किस प्रकार का ज्ञान होना चाहिए? तो औजारों का उपयोग उनको आना चाहिए और उनके अनुरक्षण, उनका रक्षण एक तरीके से उनको कैसे बना के रखा जाना चाहिए, इतना ही समझ में रखना है उनको, ठीक है। वो औजार कैसे बने, क्यों बने, ये सब नहीं उनको ध्यान में रखना, सिर्फ उनका उपयोग उनको आना चाहिए, क्योंकि उनको आईटीआई वालों को क्या करना पड़ता है, काम ही करना पड़ता है ना, कि जहाँ पे समस्या होती है आईटीआई वाले ही तो काम करते हैं उस चीज़ को, उनके बारे में कम से कम उसको जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। विद्युत कार की टूल किट किस प्रकार की होती है? तो सचल टूल किट होती है, ठीक है। कैसी टूल किट होती है? सचल टूल किट। पेचकस का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो विभिन्न प्रकार के पेचों को कसने के लिए तथा खोलने के लिए किया जाता है, ये बात आप नॉर्मली जानते ही हो, ठीक है। अगला है फेज टेस्टर का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो फेज की उपस्थिति का पहचान करने के लिए कि हाँ फेज, भाई फेज टेस्टर का मतलब फेज को टेस्ट करेगा, ठीक है। इससे पता चल जाएगा कि हाँ ये फेज है या न्यूट्रल है, ठीक है। फेज टेस्टर कितने वोल्ट तक कार्य कर सकता है? तो 500 वोल्ट तक कार्य करता है फेज टेस्टर।
टेस्ट लैंप द्वारा पहचान की जाती है एसी सप्लाई के फेज, न्यूट्रल और अर्थ तारों की, ठीक है। ये तीन पॉइंट बिल्कुल ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पोकर की टिप कैसी होती है? तो पोकर की टिप टिप जो होती है नुकीली होती है। अगला, विद्युत कार के लिए किस प्रकार का कॉम्बिनेशन प्लायर उपयुक्त होता है? तो 20 सेंटीमीटर लंबाई तथा इंसुलेटेड दस्ते वाला, ठीक है, कॉम्बिनेशन प्लायर होता है। उसके बाद electrician चाकू में कितने ब्लेड होते हैं? तो दोस्तों दो ब्लेड होते हैं, ठीक है। Electrician चाकू में कितने ब्लेड होते हैं? तो दो ब्लेड होते हैं। विद्युत कार के लिए किस प्रकार का हथौड़ा होता है? तो बालपिन हथौड़ा, ठीक है। विद्युत कार के लिए कौन सा हथौड़ा? बालपिन हथौड़ा। रावल प्लग को ठोंकने से पूर्व कुछ घंटे के लिए जल में भिगोकर क्यों रखा जाता है? जिससे रावल प्लग पेंच को सरलता से जकड़ सके, ठीक है। ये सब वन लाइनर क्वेश्चन है, ध्यान रखना आप। छेनी कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की, कोल्ड और हार्ड छेनी, ठीक है। विद्युत कार के लिए किस प्रकार की छेनी की आवश्यकता होती है? तो फर्मल चीज़ें, फर्मल मतलब नॉर्मली फॉर्मल छेनी और कोल्ड फ्लैट छेनी। चेज, चीजल को क्या बोलते हैं अंग्रेजी हिंदी में? छेनी बोलते हैं, ठीक है। चीजल मतलब हिंदी में छेनी, तो चीजल भी आपको ध्यान में रखना है, छेनी भी ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विद्युत कार के लिए किस प्रकार का फीता उपयुक्त होता है? तो 150 सेंटीमीटर लंबाई युक्त फ्लेक्सिबल फीता होता है। कितना होता है? 150 सेंटीमीटर का लंबा होता है, फ्लेक्सिबल स्टील टेप होता है, स्टील का होता है इनका टेप, ठीक है, जिससे नापते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। हैंड ड्रिल मशीन की क्षमता किस आधार पर व्यक्त की जाती है? तो इसकी चक और ड्रिल बिट धारण करने की क्षमता के आधार पर हैंड ड्रिल की क्षमता बताई जाती है कि इसका चक कितना है, चक की ड्रिल बिट कितनी है, कितनी ले सकती है इसकी ड्रिल बिट, वो उसी से इसकी क्षमता बताई जाती है। अगला क्वेश्चन है, हैंड ड्रिल मशीन का उपयोग किनमें छिद्र करने के लिए करते हैं? तो लकड़ी, सनमाइका, प्लास्टिक, बांस, ठीक है, ये ब्रास या फिर एल्यूमिनियम या नर्म लोहे की चादर या फिर पुर्जों में कहीं भी एक तरीके से छेद करना होता है तो कौन सा होता है? हैंड ड्रिलिंग मशीन ही, हाथ से जो घुमा के छेद करते हैं वही वाला यूज किया जाता है, ठीक है। और चक मतलब इसकी चौड़ाई कितनी है, जो दांता होता है इसमें जिससे कटता है वो कितना है, ठीक है, उससे उसकी क्षमता का पता चल जाता है। अगला क्वेश्चन है, वैद्युतिक वायरिंग आदि में समकोण की परख करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो दोस्तों ट्राई स्क्वायर, ये भी इंस्ट्रूमेंट है, बिल्कुल ध्यान में रखना आपको। इंस्ट्रूमेंट के नाम बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, थोड़ा सा टफ लगेगा आपको, लेकिन बार बार एक दो बार प्रैक्टिस करोगे तो you can handle anything very easily. विद्युत कार के लिए किस आकार के स्पैनर्स उपयुक्त होते हैं? तो तीन एम एम से पच्चीस एम एम जबड़े वाले डबल स्टैंडर्ड स्पैनर्स यूज किए जाते हैं, ठीक है, इतनी बात आपको ध्यान में रखने हैं। काटे गए पाइप के नुकीले सिरे को चिकना करने के लिए क्या करते हैं हम? रीमर का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? रीमर का, ठीक है। अगर पाइप को काट दिया आपने, उसका जो चुकीला नुकीला सिरा है उसको अगर चिकना करना है आपको तो रीमर उपयोग कर लो आप, ठीक है। विद्युत कार के लिए किस आकार का जिमलेट उपयुक्त होता है? तो तीन, छः और दस एम एम व्यास युक्त जिमलेट यूज किया जाता है विद्युत कार के लिए, ठीक है। अगला है इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन का प्रयोग किसमें छेद करने के लिए किया जाता है? तो इलेक्ट्रिक ड्रिल मतलब विद्युत से जो चलेगी ड्रिलिंग मशीन, तो विद्युतिक वायरिंग, लकड़ी अथवा धात्विक वस्तुओं में जहाँ पे ज़्यादा ज़रूरी होता है, ज़्यादा बड़ा होता है, या फिर जहाँ पे हाथ से करना पॉसिबल नहीं होता, वहाँ पे इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन का उपयोग किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन में ड्रिल बिट को कसने के लिए, ए, क, ए, बिट को कसने के लिए प्रयोग करते हैं तो किसको? चक की, ठीक है। इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन में ड्रिल बिट को कसने के लिए चक का प्रयोग करते हैं, एक तरीके से चक की, ची की मतलब चाबी, हाँ, चक की चाबी का प्रयोग करते हैं। वायर गेज की परिधि का, परिधि पर किस नाप से खांचे कटे होते हैं? तो स्टैंडर्ड वायर गेज, जो एस डब्ल्यू जी बोलते हो ना आप, स्टैंडर्ड वायर गेज, ठीक है, वायर गेज की परिधि को नापता है एक तरीके से। केबल ज्वाइंट में, ठीक है, केबल ज्वाइंट में जोड़ को गर्म करने तथा सोल्डर को पिघलाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो ब्लो लैंप। ब्लो मतलब एक तरीके से ब्लो करके गर्म कर दे, एकदम हॉट कर दे, फिर पिघल जाएगा, है ना। अगला, विद्युत कारों को वायरिंग करते समय सही ऊर्ध्व लाइन खींचने के लिए किस औजार का प्रयोग करता है? तो साहुल, ठीक है, सीधी लाइन खींचना है तो क्या करते हैं ये दोस्तों, साहुल का प्रयोग करते हैं। रेती के दांते किसके द्वारा साफ किए जाने चाहिए? तो वायर ब्रश के द्वारा साफ किए जाते हैं रेती के दांते। फेज टेस्टर को किस वोल्टेज से अधिक वोल्टेज पर प्रयोग नहीं करना चाहिए? तो 500 वोल्टेज से अधिक, क्योंकि उसकी लिमिट ही 500 वोल्टेज तक की होती है, उससे ज़्यादा करोगे तो वो क्या हो जाएगा, बर्न कर सकता है या फिर प्रॉब्लम आ सकती है उसमें। इस स्निप एवं कैंची के किन्हें, कैंची से किन्हें काटना चाहिए? तो धात्विक चादरों एवं तारों को स्निप या फिर कैंची से काट सकते हैं हम। अगला है एडजस्टेबल स्पैनर, जो स्पैनर को एडजस्ट कर सके, कम ज़्यादा कर सके अपने अकॉर्डिंग। पाइप रिच एवं पाइप कटर के साथ किसका प्रयोग नहीं करना चाहिए? तो हथौड़े का प्रयोग नहीं करना चाहिए उसके साथ में, ठीक है। इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन को बिना प्लग टॉप लगाए मशीन को किसमें नहीं जोड़ना चाहिए? तो विद्युत स्रोत से नहीं जोड़ना चाहिए। बिना सब कुछ काम कर लिए, सब मतलब सप्लाई बाद में ही देनी, पहले सप्लाई दे दिए उसके बाद आप जोड़ने जा रहे हो तो आपको शौक लग सकता है, ठीक है। ये बिल्कुल आप ध्यान में रखना, नहीं तो करंट खा जाओगे। ये देखने में पेचकस जैसा होता है परंतु ये पेचकस नहीं है। इसके हैंडल पर एक नियॉन लैंप लगा होता है। इस कथन में कौन से औजार की विशेषता बताई गई है? तो ये सीधा सीधा फेज टेस्टर की बात की गई है, क्योंकि ये पेचकस की तरह दिखता है लेकिन ये पेचकस है नहीं। इसमें एक बल्ब लगी होती है ऊपर इंडिकेटर जो जलती है, ठीक है, नियॉन की लैंप होती है जो जलती है, जिससे पता चलता है कि हाँ इसमें फेज है या नहीं है। तो ये क्या है दोस्तों, फेज टेस्टर है, ठीक है। इसका उपयोग एल्यूमिनियम तथा तांबे के पतले तारों को काटने, उन पे उनका इंसुलेशन छीलने तथा तारों को जोड़ने ऐंठने के लिए किया जाता है। इस कथन से किस औजार के बारे में वर्णन समझ में आता है आपको? तो छेनी, ठीक है, जिसको अंग्रेजी में चीजल बोलते हैं। अगला है, ये पंद्रह बीस तीस सेंटीमीटर लंबाई ब्लेड वाला होता है और इसे गुनिया भी कहते हैं। इस कथन में किस औजार के बारे में बताया गया है? तो इसे ट्राई स्क्वायर के बारे में। तो मतलब एक चीज़ ध्यान रखना, गुनिया को अंग्रेजी में ट्राई स्क्वायर कहते हैं, ठीक है। यह धीमी गति से छेद करने वाला औजार है। इस कथन में किस औजार की विशेषता बताई गई है? तो रैचिट ब्रेस, ठीक है, किसके बारे में बताई गई है? रैचिट ब्रेस। ये लकड़ी का बना हथौड़ा होता है। दिए गए कथन से किस औजार के बारे में विशेषता बताई गई है? तो मैलेटा। तो आज की क्लास में आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा। मैंने बहुत ज़्यादा कोशिश की है कि आपको सारा कुछ समझ में आ जाए, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ले आके एक ही जगह रख दिए हैं। अगर आप इतना पढ़ के जाते हो तो आई होप यहाँ से आपका क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक है। U P R B N L या फिर U P P C L T G two के लिए आप जा रहे हो या फिर डी एम आर सी या कोई भी I T I level के एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो आपको बिल्कुल ये बिल्कुल वीडियो हेल्पफुल होगी, ठीक है। तो अगली क्लास की वीडियो नेक्स्ट डे आ जाएगी आपकी, ठीक है। इतना आपको तैयार करते रहना, जितना मैं कराऊंगा उतना आप करते रहिए। सारे objective क्वेश्चंस मैं सारे चैप्टर के कवर कर दूंगा। एक सौ पचास नंबर का जो आपका पेपर है, ठीक है, जिसमें दो सौ नंबर का टोटल पेपर है, जिसमें आपका एक सौ पचास टेक्निकल आना है, ठीक है, उसकी मैं फुल तैयारी करवा रहा हूँ। नॉन टेक के लिए भी क्लासेस, अ, पड़ी हैं उस पर प्लेलिस्ट में, आप वहाँ पे देख सकते हो। बाकी क्लासेस कंटिन्यू चलती रहेंगी, तो वहाँ से आपको हेल्पफुल हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। तो थैंक यू सो मच देखने के लिए। चैनल को लाइक, सब वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना, ठीक है, अगली वीडियो को तुरंत आपको सबसे पहले देखने के लिए, ठीक है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।